himachal pradesh के Mandi जिला में ब्यास और सुकेती नदियों के संगम स्थल पर एक चट्टान पर फंसे Chandigarh के युवक को Rescue किया गया है। ये युवक रात भर इसी चट्टान पर फंसा हुआ था। मंगलवार को इसे यहां से Rescue किया गया। बताया जा रहा है कि युवक रात के अंधेरे में ब्यास और सुकेती नदियों के संगम स्थल पर बनी एक बड़ी चट्टान पर चला गया था। कुछ ही देर में दोनों नदियों का जल स्तर बढ़ गया, जिस कारण वो वापस नहीं आ सका और रात भर इसी चट्टान पर फंसा रहा। सुबह कुछ लोगों ने युवक को देखा तो इसकी जानकारी City Police Chowki Mandi को दी। पुलिस ने Rescue टीम के साथ मौके पर पहुंचकर युवक को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। युवक की पहचान अमन पुत्र परमजीत निवासी Chandigarh के रूप में हुई है। अमन ने बताया कि वो किसी दोस्त के पास यहां पर कामकाज के सिलसिले में पिछले कुछ समय से रह रहा है। वहीं City Police Chowki Mandi प्रभारी सब इंस्पेक्टर मनोज कुमार ने मामले की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि युवक ने अभी तक अपना प्रॉपर एड्रेस नहीं बताया है, इसकी जांच की जा रही है। इसके बाद परिजनों को सूचित कर दिया जाएगा। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार ये युवक ऐसे ही रात भर शहर में घूमता रहता है और जहां ठीक लगे रात को रुक जाता है। पुलिस सभी चीज़ों को वेरीफाई कर रही है। Mandi से तरनदीप सिंह की रिपोर्ट।
himachal से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए ewn24 news, choice of Himachal के साथ।